अगर आप बैचलर या मास्टर के अंदर लास समस्टर की एक्जाम देच चुके तो डिग्री स्रेटिपीट के लिए क्या प्रोसीज जाएगी उसके रिगारिग आज कर दिसक्षान करेंगे यह सब डिसक्षान में अपने एक्सिरेंस के बेस पर कनाल बाचांस को चेंज भी ह पर जरूब की जाती है तो चलिए वीडियो को स्टार करते हैं तो बोलना चाहूँगा अगर आप फाइनले अरके स्टुटन सो चाय यूजी या पीजी और आपने लास समस्टर की एक्जाम दे चुके जो मोस्ट ऑप मार्च और हमारी फिनिश हो जाती है उसके बात करते है कि जो में एंड होते हैं या पी जून के फर्स्ट वी तक हमारा डिक्लेयर हो जाता है तब रिजल्ट होने के बाद कब हमें डिग्री सर्टिपेट के लिए नोटिफिक्शन आती है तो बोलना चाहूँगा गोजा दिश्टी की बात कर रहा हूं सबसे पहले सैप्टेबर मन प्रश्ट या पिछले साल के एटिक एटिक इस्पियूंस भी रहे है अब पास्ट हुए तो वह भी यह डिक्री सेटिफेट के लिए फॉर्म फिलब कर सकते हैं उसके बाद बात कते हैं इसके इंड के लिए नोटिफिक्शन जरूर आता है जिसमें करेंट यर के अंदर ला के अंदर वो इस बार फॉर्म कर सके उसके लिए अगयन एकिशन की या तो यह दो बार साल के अन्दर एक सेप्टेमर में मैं मार्च मन में हमें फॉर्म के लिए ओनलाइन नोटिफिकेशन आती और यह सब प्रोसेश आपको ऑनलाइन करने हैं फिसकी बात करें तो नॉमिनल टू सिक्ष्टी रुबिस चार्ज रखा जाता है फॉर्म फीलप का जिसके तो आपके घर तक भी पहुंचता है बात करो कब तक हमारे पास यह सर्टिफेट पहुंचता और किस तरह से तो मोस्ट कीईए इसके लागे कुछ इंफों से रह Mister तो नीचे वीडियो के मसि पास। मिलते लिए में विसयो ल्ðाइल थे घर यू